हेलो बच्चों आज हम जानेंगे हिंदी और अंग्रेजी में संगीत उपकरणों यानि म्यूजिकल इंस्ट्यूमेंट्स के नाम तो चलिए शुरू करते हैं घंटी घंटी को अंग्रेजी में बैल कहते हैं वीना वीना को अंग्रेजी में हार्प कहते हैं ढोल ढोल को अंग्रेजी में ड्रम कहते हैं धोलक धोलक को अंग्रेजी में टॉम टॉम कहते हैं तुरही तुरही को अंग्रेजी में ब्यूगल कहते हैं पियानो बाजा पियानो बाजी को अंग्रेजी में भी पियानो ही कहा जाता है बासुरी बासुरी को अंग्रेजी में फ्ल्यूट कहते हैं सारंगी सारंगी को अंग्रेजी में वाइलिन कहते हैं मशक बाजा मशक बाजा को अंग्रेजी में बैक पाइप कहते हैं शहनाई शहनाई को अंग्रेजी में क्लैरिनेट कहते हैं सीटी सीटी को अंग्रेजी में विसल कहते हैं हार्मोनियम बाजा हार्मोनियम बाजी को अंग्रेजी में हार्मोनियम कहा जाता है यहूदी सारंगी यहूदी सारंगी को अंग्रेजी में ज्यूज हाप कहते हैं गिटार गिटार को अंग्रेजी में भी गिटार ही कहा जाता है डुगडुगी डुगडुगी को अंग्रेजी में ड्रमिट कहते हैं तबला तबले को अंग्रेजी में टैबोर कहते हैं बिगुल बिगुल को अंग्रेजी में क्लैरियोन कहते हैं बैंजो बैंजो को अंग्रेजी में बैंजो ही कहा जाता है बीन बाजा बीन बाजी को अंग्रेजी में माउथ ओगन कहते है शंक शंक को अंग्रेजी में कौँच कहते है सरीद सरीद को अंग्रेजी में सेरट कहते है सितार सितार को अंग्रेजी में भी सितार ही कहा जाता है तो बच्चों आज हमने जाने हिंदी और अंग्रेजी में म्योजिकल इंस्ट्यूमेंट्स के नाम आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं बाई बात्लिट के जरूरर करेंट्स केुछूमेंट्स